है यह प्रेंट्स हम लोग थेल्स परमे पर जो है वेल्ट एक्सरसाइज करते हैं एक्सरसाइज 6.2 आधार बुद्ध समान पातिकता परमे या थेल्स परमे हम लोगों ने देखा था एक होता है थेल्स परमे फिर होता है उसका बिलोंग तो मैं पहले एक सेकंड में उसका रिवीजन करा देता हूँ आपका होता क्या है थेल्स परमे क्या होता है कि कोई ट्रेंगिल आपका है ABC किसी एक भुजा के समानतर कोई रेखा के चीग है यह D कैसा है BC के समानतर है यह पता है यानि एक भुजा के समानतर आपने रेखा खीची यह दो बिन दों पे कट करती है तो यह जो रेशियो हो गया AD upon DB equal to AE upon EC AD upon DB equal to AE upon EC यही क्या है थेल्स परमे इसी को क्या बोला जाता है आधार भूत समानतर पातिकता परमे और क्या होता है इसका विप्रीत क्या होता है मैंने बताया थे थेवरम में दो पार्ट होते हैं एक पता रहता है दूसरा हम लोग कहते हैं कि यह होगा तो इसका विप्रीद क्या होगा कि यानि कोई ट्रेंगिल में कोई ट्रेंगिल में कोई लाइन ऐसी ड्रा करिए आप कि AD upon DB equal to AE upon EC हो तो D समानतर BC होगा यानि अगर आपने कोई D line ऐसे ट्रा किया कि यह जो रेशियो है AD upon DB equal to AE upon EC है यह आपको गिवेन है यह आपको पता है है तो हम लोग क्या कहेंगे कि D समानतर BC होगा यह क्या होगा अपोजिट है तो आदार बहुत समानपातिकता पर में हम लोग देख लेते हैं क्योंकि जो पूरा एक्सरसाइज है उसी पर बेस्ड है AD upon DB equal to AE upon EC कब होगा जब BC समानतर DE यानि अगर DE समानतर BC यह दिया है तो हम लोग क्या कहेंगे कि AD upon DB equal to AE upon EC और अगर AD upon DB equal to AE upon EC दिया है तो हम कहेंगे कि DE समानतर BC तो यहाँ पे एक question लिखा है question no 10 हम लोग पीछे से स्टार्ट करें लास्ट क्वेस्टन पहले कर रहे हैं क्योंकि त्योरी अगर आपने पढ़ लिया तो फिर सारे क्वेस्टन बहुत इजी हो जाते हैं एक चत्रभूज ABCD के बिकर्ण परस्फर बिंदू O पर इस परकार पर तिछिद करते हैं क्या है एक चत्रभूज ABCD है आपका कोई कोई चत्रभूज आपका ABCD है के बिकर्ण इनको क्या बोला जाता है बिकर्ण यह बिकर्ण क्या करा आप परस्फर बिंदू O पर इस परकार पर तिछिद करते हैं कि AO upon BO equal to CO upon DO यानि अब हम लोग जब इसका solution इस्टार्ट करेंगे तो क्या करेंगे पहले कि AO upon BO equal to CO upon DO यह दिया है यह आपको पता है कि चत्रभूज ABCD में आप यहां पर लिख सकते हैं कि चत्रभूज ABCD में चत्रभूज ABCD में AO upon BO equal to CO upon DO यह आपका गिवेन है अब क्या करना है सिद्ध करना है कि ABCD एक समलंब है तो समलंब क्या होता है कि समलंब होता है कि आमने सामने की भुजा का एक युग मगर समांतर है चत्रभूज का तो उसको क्या बोलते हैं समलंब कि आमने सामने की कि भुजा का एक युग मगर समांतर होता है तो यह तो रिफ्रेंस के लिए बता दिया कि समलंब आपको प्रूब करना है तो आपको पता होना चाहिए कि समलंब क्या होता है तो समलंब क्या होता है आमने सामने की भुजा का एक युग मगर समांतर होता है जो बिंदू ओपर प्रतिशेद करते हैं आपको दिया है AO upon BO equal to CO upon DO अब आपको सिद्ध करना है कि ABCD एक समलंभ है अब आपको लोग स्टार्ट करते हैं सिद्ध करना है ABCD एक समलंभ है जो दिया है हम लोग उसको देखते हैं ये AO upon BO equal to CO upon DO AO upon BO अगर AO upon CO होता तो अपने कुछ काम का होता क्योंकि हम लोग जब रेशियो या ठ्छल्सपर में लगाते हैं तो वो रेशियो आता है अलग-अलग ट्रेंगल का रेशियो थोड़ी आता है तो इसको क्या कर लेते हैं साइड चेंज कर लेते हैं यानि CO को इधर ले आते हैं तो साइड चेंज करते हैं तो इधर multiplication में CO है जब इसका side change करोगे तो इसका division में आ जाएगा और बीवो इधर क्या है डिवाइड में है तो इसका साइड चेंड करोगे तो मल्टी प्लाई में आ जाएगा तो उधर क्या हो जाएगा बीवो अपां डीवो यह हम लोग कर लिए आप क्या करते हैं थोड़ा आगे बढ़ने के लिए आपको एक कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा हलका सा हम लोगों ने एक लाइन ओयम ड्रा कर दिया ओ से जो ए बी के फैलल है क्या क्या आपने कि ए बी पैलल ओयम खीचा यहां पे आप लिखेंगे अगला इस्टप क्या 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 है कि ओयम पैलल ए बी खीचा क्योंकि आप ट्रेंगिल बनाएंगे यह ओबी और डीवो इस ट्रेंगिल में इस ट्रेंगिल में अगर लगे तो यह क्या होगा अगर इस समानतर एबी के खीच दिया यहां पे तो यह फाइदा होगा कि हम ट्रेंगिल DBA में क्या कह सकते हैं कि DO upon OB equal to DM upon AM तो हम लोग अब लगाते हैं ट्रेंगिल ABD में ट्रेंगिल ABD में यह आपका ABD ट्रेंगिल में यहाँ पर फिर से बना देता हूँ यह A है यह B है यह D है और आपका क्या है इस पे कहीं पे O है और यह M है तो क्या है OM plus AB यानि कि एक भुजा के समानतर रेखा खीची है तो यह दोनों भुजाओं को क्या करेगी समानन पात्म विभाजित करेगी थेल्स पर में से हम लोग यहाँ पर क्या लिख सकते हैं कि दी वो अपान O B इकल टू डी याम अपान M A दी वो अपान O B इकल टू डी याम अपान M A यह कहां से निकला पर में 6 पॉइंट 1 से और इसको थोड़ा आप और चेंज करके लिख दें तो यह सीवो अपान A O यह क्या हो जाएगा D O अपान B O A O अपान C O इकल टू बी वो अपान D O तो रसी पर ओकल कर देंगे तो कोई चेंज नहीं आएगा यह क्या हो जाएगा D O आपान D O कि इसको इक्वेशन नंबर वन ले लेते हैं और इसको इक्वेशन नंबर टू इक्वेशन वन और इक्वेशन दो से क्या करता हैं अम लोगों go upon bo यह डी को उपान अपन की यह दोनों इक्वाल कर देते हैं तो हमारा जागेगा है कि यह डी dm upon ma यह वैलू है डीव अपान ओवी की और इधर क्या है डीव अपान ओवी की वैलू यह सीओ पान एवो है तो यह दोनों एक्वाल हो जाएंगे सिद्धे मैं में एक्वल टू सीओ अपान एवो कि अब हम लोग यह देखता हैं कि ट्रैंगिल एडी सी में ट्रेंगिल A, D, C में आपका क्या है यह जो ट्रेंगिल A, D, C है मैं छोटा सा बना देता हूं आपका यह आपका A है यह D है यह C है और यह A, C पे कोई भी बिन, A है और यह O, M, O है यह O, M है अब लोग देखें यहां पर क्या है ट्रेंगिल A, D, C में हम लोग यहां पर बना दें A, D, A, D, C इसमें क्या है DM upon MA, DM upon MA, DM upon MA equal to CO upon OA यानि कि यह रेखा जो आपने जो ड्रा करी है यह क्या करती है दोनों की जोगों को समान अनपात में बिभाजित करती है तो ट्रेंगिल A, D, C में या आप ऐसे कहें इसको reverse करके लिंख दें कि AM upon DM equal to AO upon CO यही लिखा है रेखिप रोकल कर दिया है तो किसी तिरबुज में अगर यह देखें आप AM upon MD equal to AO upon CO है तो क्या होगा यह जो भुजा जो दोनों भुजाओं को समान अनपात में जो लाइन डिवाइड करी है MO वो क्या होगा DC के समान तर होगा तो हम लोग क्या कहेंगे ट्रेंगिल A, D, C में अतां MO parallel DC होगा 6.2 से परमे 6.2 से परमे 6.2 क्या कहता है कि अगर कोई रेखा आपकी ऐसी है जो दोनों भुजाओं को समान अनपात में बिवाजित करती है तो यह तीसरी भुजा के क्या होगी समान तर होगी तो यहां AM upon MD equal to AO upon OC है तो इसका मलब कि MO parallel DC होगा तो देखिए MO या OM parallel AB है और MO parallel DC है तो यहां से हमको क्या पता चल गया कि देखिए OM parallel AB तथा OM parallel DC है तो OM AB के parallel है और OM ही DC के parallel है तो AB और DC भी parallel होगी इसको कैसा बोलते हैं कि एक ही रेखा के समानतर रेखा हैं आपस में समानतर होती हैं तो यहां से हमको क्या मिले गया AB समानतर DC होगा AB समानतर DC होगा हम लोग यह प्रूव कर लेगे अब AB समानतर DC होगा तो चतुरबुज का समलंब होने की कंडिशन हमारी पूरी हो गई AB समानतर DC आता ABCD एक समलंब है आता ABCD एक समलंब है तो अमलोग फिर से इग बार देख लेते हैं पूरा Basic Proportionality Theorem Thales पर में क्या कहता है कि अगर आपने किसी भुजा के समानतर कोई रेखा खीचा और यह दोनों भुजाओं को कट करती है और यह रेशियो AM upon MD equal to AO upon OC है तो क्या होगा यह MO समानतर DC होगा यह अगर यह रेशियो बराबर है AM upon MD equal to AO upon OC है तो यह MO समानतर DC होगा तो हमको ABCD एक चतुर्भुस दिया था और जिसके बिकर्ण क्या O पे परतिछेद करते थे AO upon BO equal to CO upon DO आपका दिया था तो हम लोगोंने क्या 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 O से O या में एक लाइन कीची जो किसके पैलल है AB के पैलल हमने कीचा कोई लाइन तो होगी ना O से जाने वाली जो AB के पैलल होगी हमने वही लाइन खीचा उसके बाद फिर क्या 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 इस ट्रेंगिल में O यम पैलल AB है तो हम लोग क्या कहेंगे कि DO upon OB equal to DM upon MA और फिर जो गिवेन था उसको हमने थोड़ा सा चेंज करके लिखा और पहले equation और दूसरे equation से क्या कि DM upon DO upon OB की बेलू equal कर दी तो ये दोनों आपस में equal होगे तो किसी भी ट्रेंगिल में अगर ये ratio देखे AM upon MD equal to AO upon OC है तो क्या होगा ये MO parallel DC होगा यानि जो ये MO है ये DC के भी parallel होगा MO O AB के parallel है और MO DC के भी parallel है यानि AB और DC भी आपस में parallel होगे इसको ऐसे गोला जाता है कि A की ही रेखा के समानतर रेखा हैं आपस में समानतर होगी तो MO समानतर DC ये होगा अता AB समानतर DC होगा इसलिए ABCD एक समलम होगा तो समलम की condition पूरी होगी तो एक question आप अगर अच्छे से समझ लेते हैं फिर सारे question उसे पर रहते हैं बस ये छोटा साब को समझना रहता है कि थेलस परमे कि हमको क्या देखना है कि अगर ratio equal है तो जो line होगी वो समानतर होगी तीसरी रेखा के और अगर तीसरी रेखा के एक रेखा के समानतर खीची गई है तो दोनों साइट को क्या करेगी बराबर अनुपात में विवाजित करेगी और जो अनुपात आप लेंगे तो अगर आपने AM upon MD लिया तो आप पहले AO upon OC ही लेंगे ऐसा नहीं करेंगे कि पहले हैं कर लिया हमने AM upon MD equal to CO upon OA यह गलत हो जाएगा अगर पहले आपने AM लिया है तो इधर वाली में भी पहले AO लेंगे यह ध्यान रखिए तो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेस्टन करेंगे 9th question तो पीछे से start क्या है कि अगर पीछे वाले question अच्छे रहते हैं आप एक question अच्छे से समझ लेते हैं तो फिर सबकुछ ही हो जाता है केवल एक question से और थोड़ा सुरू में जो हम लोग पढ़ते हैं तो थोड़ा force भी जादा रहता है तो अच्छे question इसलिए थोड़ा प